उत्तराखंड की बेटी पर आज पूरा देश नाज कर रहा है। सात समंदर पार Almora की चेली ने मनवाया अपने हुनर का लोहा, मिला बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड। नमस्कार, आप देख रहे हैं Rai Shumari और मैं हूं आपके साथ ऋतु बिष्ट। वो महीना था नवंबर का और साल था 2020। एक खबर छपी जिसकी हेडलाइन कुछ यूं थी, माया नगरी को छोड़ पहाड़ लौटी लेखक। निर्देशक Kanchan Pant, Almora को अपनी बेटी पर है नाज, फिल्म निर्माण की तैयारी में जुटी। एक वो दिन था और एक आज का दिन जब हर जगह इसी नाम की चर्चा है। खबर है फिल्म डियर लतिका के लिए Kanchan Pant को Spain में बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड मिला है। Kanchan Pant कौन है, Almora की किस जगह की रहने वाली है, उनका करियर अब तक कैसा रहा, ये सब जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। लेकिन उससे पहले Spain में आयोजित इस अवार्ड शो के बारे में जान लेते हैं। 1 सितंबर से 16 सितंबर तक Spain के मैड्रिड शहर में आयोजित फिल्म फेस्टिवल में भारत, ऑस्ट्रेलिया, फ्रांस, चीन, फिलीपींस, ब्रिटेन, जर्मनी समेत दुनिया के कई देशों की सैकड़ों फिल्मों की स्क्रीनिंग हुई और इनमें से Kanchan Pant को सर्वश्रेष्ठ निर्देशक चुना गया। इसके अलावा डियर लतिका को ऑस्ट्रेलियन फिल्म लिम्बो के साथ सर्वश्रेष्ठ फिल्म को भी चुना गया है। साथ ही इस फिल्म को सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री कैटेगरी में भी नॉमिनेशन मिला था। डियर लतिका उत्तराखंड के परिवेश में बनी फिल्म है जिसे Kanchan Pant ने लिखा है। उनकी एक लिखी एक शॉर्ट फिल्म शिकार डिज्नी हॉटस्टार पर मिल भी जाएगी आपको। वो कहते हैं ना कि मेहनत इतनी खामोशी से करो कि सफलता शोर मचा दे। कुछ ऐसा ही रहा Kanchan Pant का साथ। पत्रकारिता से लेकर रेडियो और अब फिल्मों में अपने हुनर से हतप्रभ कर रही पंत के करियर की शुरुआत कहां से होती है और इससे पहले हमने इनका नाम कब और कहां ज्यादा सुना, चलिए ये भी आपको अब बता देते हैं। Almora के रानी धारा क्षेत्र की मूल निवासी Kanchan Pant कई सालों से मास मीडिया से जुड़ी हुई हैं। उन्होंने न्यूज़ चैनल्स, एनडीटीवी में एक पत्रकार के तौर पर अपना करियर की शुरुआत की और पिछले 8 साल से रेडियो, टीवी लेखन से जुड़ी हुई हैं। कई पाठक उन्हें यादों का idiot box with neelesh mishra में लिखी कहानियों से भी जानते हैं। लेखक और क्रिएटिव हेड के तौर पर कंचन ने रेडियो के कई लोकप्रिय कार्यक्रमों का संचालन भी किया। वो big fm, red fm, सावन आदि के लिए 350 से ज़्यादा कहानियाँ और सोनी और साथ ही जी टीवी के लिए भी पटकथाएं लिख चुकी हैं। लड़कियों की शिक्षा के लिए यूनिसेफ के लिए तैयार किए गए उनके एक कैंपेन की चर्चा अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर भी हुई।
कंचन चाहती हैं कि वो फॉर्मूला और स्टार ड्रिवन फिल्मों से परे ऐसी फिल्में बनाएं जो सीधे लोगों के दिलों तक पहुंचे। इसके साथ ही कश्मीर की तरह ही उत्तराखंड को भी फिल्मों की शूटिंग के लिए एक्सपोजर मिले। आप उत्तराखंड की बेटी कंचन पंत को उनकी इस कामयाबी के लिए किन शब्दों में बधाई देना चाहेंगे? हमें आपके कमेंट का इंतजार रहेगा।